दोस्तों, फिर से आप सभी का एक बार LTS में स्वागत है। बहुत सारे लोगों की डिमांड आई, यानी कि कमेंट्स में आप लोगों ने लिखा कि इस विषय में वीडियो बनाया जाए जिसके लिए हमने जिक्र किया था हमारे एक वीडियो में। तो ये कंपनी दरअसल ओरियाना पावर लिमिटेड है। दोस्तों, मैं बता दूं कि इसमें ना कोई ख़रीदने या बेचने की राय बिल्कुल भी नहीं है, और जो मैं बताने जा रहा हूं उससे हमें एक लर्निंग मिलेगी किस तरीके से हम टैकल करें, हैंडल करें इस मार्केट में यदि हम किसी स्टॉक को ले चुके हैं, या क्या हम गलतियां करते हैं, या क्या हम अपनी रिसर्च पे कितना भरोसा करते हैं। देखिए, कोई भी हो, ब्रोकर हो, मार्केट मेकर हो, या जो लोग धनी लोग हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं या नहीं करते हैं, इसका मुझे कुछ पता नहीं है, लेकिन वो अपना बेस्ट देते हैं क्योंकि वो अपने धंधे में खिलाड़ी आदमी हैं। उनका कर्तव्य है कि येन केन प्रकारेण धन कमाना। बात दरअसल अगस्त की है। आईपीओ इसका आया था और आईपीओ का जो प्राइस था वो था एक सौ अट्ठारह रुपये और बारह सौ शेयर्स का एक लॉट था। समझिए कि करीब करीब इसकी जो अमाउंट बनती थी एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ के आसपास। उस समय यदि किसी ने आईपीओ में आवेदन किया होगा, हमने वीडियो बनाया था। होता क्या है कि इतनी बड़ी अमाउंट हो जाती है, लाख डेढ़ लाख की, बहुत सारे निवेशक, रिटेल निवेशक तो वहीं कट जाते हैं। इस वजह से शायद ही किसी ने आवेदन किया हो। ग्यारह अगस्त को इसकी लिस्टिंग हुई और चौदह अगस्त के आसपास यहाँ पे जो चार्ट में आपको प्राइस दिख रहा है तीन सौ एक के आसपास, यानी तीन सौ रुपये के आसपास इसकी लिस्टिंग हुई। और लिस्टिंग होने के बाद आप नोटिस करेंगे कि यहाँ गिर के करीब, अ, पौने तीन सौ के आसपास हो गया। उसके बाद फिर ये ऊपर गया। आप देखेंगे अगस्त से लेके नवंबर तक, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, चार महीने ये एक ही रेंज में रहा, पौने तीन सौ, सवा तीन सौ, तीन सौ सत्रह, तीन सौ सोलह, ठीक है। तो सेम वही प्राइस चार महीने तक बोर कर रहा था। तो जब रिसर्च की थी, आपके समक्ष भी रखा था, उसमें एक डिजिटल अखबार की यहाँ पे कटिंग आपको दिख रही होगी कि इसमें जब हम रिसर्च कर रहे थे तो हमें लग रहा था कि इसमें बड़े-बड़े जो लोग हैं वो लोग भी निवेशित हैं प्री आईपीओ। तो यानी कि इस कंपनी में कुछ बात तो होगी, आखिरकार कुछ अच्छा बिजनेस मॉडल होगा, तभी इतने बड़े लोगों ने यहाँ पे जो है निवेश कर रखा है पहले से ही, जब आईपीओ आने से पहले से ही, ठीक है। आप देख सकते हैं इनके नाम यहाँ पे। तो थोड़ा सा और मेरा विश्वास गहरा हो गया कि इतने बड़े लोग, धनाढ्य लोग हैं, इतनी बड़ी-बड़ी कंपनी चलाने वाले लोग हैं, इस कंपनी में निवेशित है, तो ऑफकोर्स कुछ बात तो है इस कंपनी में। पर प्रत्येक ट्रेडिंग डे में समझिए कि मैं किसी वृक्ष की शाखा पे बैठा हूँ और कोई ज़ोर ज़ोर से उसको हिलाकर गिराना चाह रहा होता ना, किसी आप पेड़ पे बैठे हो, कोई ऐसी डाल पे बैठे हो और कोई ज़ोर ज़ोर से हिला रहा हो, आप गिरने की स्थिति में हो, तो इस प्रकार से ऑर्डर लगते थे कि मतलब चिट भी उनकी पट भी उनकी। किसी आप इसमें में ऐसे पैसे लगाते हैं तो जो रिसर्च और जो जोश और जो लालच की बड़ा पैसा बनेगा वो इन चार महीनों में करीब करीब फेड होता गया, धुंधला होता गया। जो मेरी रिसर्च थी, जो मेरा कॉन्फिडेंस था, वो धीरे धीरे गिरता गया, फेड होता गया। एक ये डर भी था कि कहीं धनी investors निकल ना जाए लिस्टिंग के बाद, तो लोअर सर्किट ना लग जाए, कहीं ऐसा ना हो गिर जाए और पैसा फंस जाए। या रिजल्ट्स छः महीने में आते हैं, अगर कहीं छः महीना प्रतीक्षा किया और रिजल्ट्स ख़राब आ गए, क्योंकि एक कंपनी का रिजल्ट्स ख़राब आया था, वो था आहा सोलर, तो काफ़ी गिर गया था अपने हाई से, लेकिन फिर वो बाउंस बैक कर गया क्योंकि सोलर जो stocks है उनकी अभी आंधी सी चल रही है। तो एक डर ये भी लगा था कि छः महीने बाद कहीं इसके रिजल्ट्स ख़राब आए और ये गिर गया तो एक तो समय भी गया और पैसा भी फंस जाएगा। पर मुझे इस घटना से विश्वास हो गया कि जो धनी निवेशक होते हैं उन्हें कहीं ना कहीं कंपनी की फाइनेंशियल की पूर्व जानकारी होती है कि आगामी रिजल्ट्स किस प्रकार के होंगे, तभी ये सभी के सभी अभी तक डटे हुए हैं। आप देखेंगे शेयर होल्डिंग में जो लेटेस्ट शेयर होल्डिंग है मार्च 2024 की, आप देखेंगे कि ये धनी लोग हैं, है ना। तो प्रमोटर्स के पास जो होल्डिंग है वो एज इट इज़ है। <coughs> इसके बाद पब्लिक में ये लोग आ जाते हैं, है ना। खैर, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में एक ही रेंज में रहने के कारण मेरा जो धैर्य था वो जवाब देने लगा, क्योंकि इसी बीच में एक कंपनी और आईपीओ लेके आ रही थी और जब हमने उस पर रिसर्च की, उन दिनों वर्ल्ड कप चल रहा था फाइनल, और मैंने वो वीडियो भी बनाया था कि जब आप लोग वर्ल्ड कप का फाइनल लुत्फ उठा रहे थे तो मैं आपके लिए इस स्टॉक पे रिसर्च कर रहा था। वो कंपनी थी इरेडा, और पाया कि सोलर कंपनीज को ये फंडिंग करती है, जो भी ग्रीन एनर्जी के तहत कंपनियां हैं उनको ये लोन देती है। प्लस पीएसयूज कंपनी की भी हवा चल रही थी और ख़ासकर सोलर की, तो ये भी एक बढ़िया कंपनी नज़र आई उस समय। तो 29 नवंबर की इसकी लिस्टिंग थी, तो उसके लिए हमने तैयारी करने लगे। हमने कहा फंड कहाँ कहाँ से हो सकता है, तो मुझे लगा सोलर का ये भी है, सोलर की ये भी कंपनी है, तो फंडिंग वाली ज़्यादा अच्छी है क्योंकि ये बहुत सारी कंपनियों को फंड करती है और फंडामेंटली स्ट्रांग भी अगर लग रही है देखा जाए, बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो फिर मैं उकता के देखिए, इसी इसमें किसी प्रकार के ऑपरेटर की, किसी प्रकार के किसी के कोई मैनिपुलेटर की गलती नहीं होती है, गलती हमारी है कि मैंने बेचा। अब क्या पता रहता था इस भय के कारण कि कहीं नतीजे ख़राब आ जाएं या कोई प्रॉब्लम आ जाए और हो सकता है कि साल भर ऊपर जाए ही ना। और जो भी उस समय कंपनियां थी जैसे केपीआई ग्रीन वगैरह थी, वो इससे कहीं सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रही थी। तो जब सारी चीज़ें आप सोचते हैं, दुनिया भर की चीज़ें सोचते हैं, कंपैरिजन करते हैं, तो आप कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि चलो जो ढंग की कंपनी लग रही है उसमें चले जाएं। तो उस वजह से मैंने जो है यहाँ पे एग्जिट ले ली नवंबर में। नवंबर में एग्जिट लेने के बाद आपके साथ हमने जो है आईपीओ में भी जो है जानकारी दी थी, इरेडा के बारे में लिस्टिंग के दिन भी जानकारी दी थी और मैंने स्वयं ख़रीदा था और आप लोग के साथ स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था क्योंकि ये बड़ी कंपनी थी। बट तभी ओरियाना चल पड़ा और आप देखेंगे उसके थोड़े दिन बाद ही धीरे धीरे ये उठना शुरू किया और ये चलते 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 करीब ये पहुंच गया 900 के आसपास। जब 900 के आसपास पहुंच गया तो ऐसा तो है कि इरेडा में हमें फ़ायदा हो रहा है क्योंकि हमारी 50 से 60 रुपए की बाइंग की प्राइस है, लेकिन उस समय भी हमने अपडेट किया था कि जिस सोलर पावर स्टॉक को बेच के इरेडा ख़रीदा वो 3 गुना हो गया, तो ये 900 के आसपास हो गया ओरियाना पावर। और ये वीडियो साझा किया था आप लोगों के साथ। अब इसे आप इत्तेफाक कहें या कोई गेम कहें, मैं नहीं कह सकता, पर मैं तैयार था कि यदि ये गिरेगा तो जम के ख़रीदूंगा। उसके बाद पीछे मुड़कर नहीं देखा इस स्टॉक ने और आज पौने तीन सौ वाला तेईस सौ पैंतीस के आसपास ट्रेड हो रहा है। यदि आप में से कोई एक लॉट भी लेके रखता, अगर किसी ने लिया होगा मान लीजिए पौने तीन सौ या तीन सौ के आसपास, बारह सौ के एक लॉट है, तो करीब 28 लाख के आसपास आज उसकी वैल्यू है। तो यदि किसी ने 2-3 लॉट 4 लॉट लिए होते तो करोड़ रुपए सीधे पार हो गए थे। अब देखिए फाइनेंशियल्स कैसे ये जंप किया, देखिए किस तरीके से लोगों को मालूम रहता है, तभी बड़े-बड़े लोग डटे रहते हैं, उसके पीछे कारण है। आप देखिए 6 महीने पहले का क्वार्टर 64 करोड़ का टोटल राजस्व और 6 महीने के बाद मार्च 2024 में, यानी सितंबर से मार्च में 64 करोड़ से 319 करोड़, अच्छा बिजनेस किया इसने। इसी तरीके से नेट प्रॉफिट यदि आप देखेंगे तो 6 करोड़ का था सितंबर 2023 में और सीधे 49 या 50 करोड़ एक फिगर में पकड़ लीजिए, तो कितनी बड़ी यहाँ पे जंप दिखाई दे रही है। यानी कि जो अर्निंग पर शेयर दिखाई दे रहा दो रुपये निन्यानवे पैसे, वो हो चुका है पच्चीस रुपये पैंतीस पैसे। इसी प्रकार से साल दर साल देखते हैं तो 2023 का चारों क्वार्टर का वित्त वर्ष का जो टोटल राजस्व रहा वो 136 करोड़ और सीधे मार्च 2024 में 383 करोड़, 3 गुना से ज़्यादा। इसी प्रकार से आप देखेंगे शुद्ध मुनाफा भी ग्यारह से 11 करोड़ से 54 करोड़ हो गया। तो ये जो जंप देखी गई तो कहीं ना कहीं जो बड़े लोग आईपीओ के लिस्टिंग के समय नहीं निकले, जिनका पैसा ऑलरेडी प्री आईपीओ में भी थे, प्लस 118 का आईपीओ प्राइस भी था, फिर 3 गुना पे लिस्ट हुआ, उसके पश्चात भी नहीं निकले, इतनी हिम्मत रही, तो कहीं ना कहीं उनको कंपनी के बारे में पता रहता है कि इसके नतीजे किस प्रकार के आने वाले हैं, इसकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी, इसका बिजनेस कैसा है, कितने ऑर्डर्स इनके पास, तो जानकारी देखिए रखते हैं। तो ये जानकारी खैर फाइनेंशियल्स के तो नहीं आपको मालूम पड़ जाएगी, लेकिन यदि आप रिसर्च करेंगे किसी कंपनी की ढंग से तो ऑर्डर्स वगैरह क्या क्या कहाँ कहाँ इनका काम चल रहा है वो सारा चीज़ मालूम पड़ सकता है। तो यही होता है कि जो लोग रिसर्च करने के बाद और जो अमल करते हैं इस चीज़ पे, जैसे कि इस पूरे वीडियो के यदि मैं सार कहूँ कि गलतियाँ कहाँ हुई, गलती किसी ऑपरेटर की या हमारी नहीं है। यदि 226 करोड़ वाला आईपीओ आज चार हज़ार चवालीस सौ करोड़ के आसपास मार्केट कैप हो जाती है तो बहुत बड़ी बात है। तो सोचिए कि मात्र पाँच छः महीनों में ही इतना बड़ा पैसा बन रहा है। अब इस पूरे वीडियो का सार भी आप समझ लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आप किसी को दोष ना दें, खुद को दोष दें, जैसे कि मैं अपने आप को दे रहा हूँ। हालांकि इस स्टॉक की खीज या परेशानी मुझे नहीं है, ऑलरेडी मैंने बदला ले लिया है। मैंने कई SME stocks को पीट डाला है और भयंकर तरीके से उनमें प्रॉफिट बुकिंग की है, तो पैसा तो वसूल कर लिया है। लेकिन अब जो सबक है, पहली चीज़, पैसे वाले ही अधिक पैसा बना सकते हैं, ये आप समझ गए। वो कहावत है कि न जाने वो कौन सा नियम इस जगत में चलता है कि भोगी सुख भोगता, तपस्वी और अधिक जलता है। खैर, जो लोग समझना वो समझ गए। दूसरी चीज़, यदि आप किसी कंपनी पे अपनी रिसर्च कर रहे हैं और रिसर्च करने के पश्चात आपने 2000 बार सोचा कि नहीं कंपनी मुझे ठीक लग रही है, पैसा बन सकता है, तो आप उस पे डटे रहें, क्योंकि यदि आपकी किस्मत साथ देती है, पूरी कायनात उस पे लग जाती है उस स्टॉक से आपको कमवाने के लिए, और यदि आप बीच में ही छोड़ के निकल गए तो किस्मत या जो भी आपके ईश्वर हैं, भगवान हैं, जिनसे आप मांगते हैं, वो कहेंगे भाई डटे तो रहो यार, मैं इस पे तुमको माहौल बना रहा था देने के लिए और तुम भाग गए, अब दूसरी जगह चले गए। तो आखिरकार ये चीज़ भी मैटर करती है कि जब नेचर, प्रकृति आपके किस्मत लग जाती है कि मान लीजिए उस स्टॉक में कोई और भी इन्वेस्टेड है जो नहीं कमा सकता, उसके किस्मत नहीं है, जब वो निकल जाएगा तो सारे लोगों की किस्मत भागने लगेगी। तो ये वर्क भी करता है कि आपको अपनी रिसर्च पे अपनी थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, डटे रहना पड़ेगा। अब यदि मैं नहीं निकलता तो क्या कोई ऑपरेटर मेरा कुछ बिगाड़ पाता? एक समय के बाद तो कंपनी को भागना ही पड़ता ऊपर। बहुत सारी कंपनियां हैं जो नीचे जाके बैठ भी गई हैं दूसरे सेक्टर्स की, जो उठ नहीं पा रही हैं। दूसरी तरफ बड़ा रिस्क भी है। फिर भी मैं अपने वीडियो के माध्यम से कुछ जो अच्छी कंपनियां लगती हैं आपके समक्ष रखता हूं और इशारा भी करता हूं बिजनेस मॉडल को लेके, जो समझ जाते हैं वो खेल जाते हैं। आपके भी कोई सुझाव हो, विचार हो, कुछ ऐसा सामना हुआ हो, कुछ ऐसी बात कहना चाहते हो तो कमेंट्स में रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.